किसान साथियों, बहुत सारे पावर टिलर्स आपने देखे होंगे, लेकिन ऐसा बेहतरीन और पावरफुल power tiller आपने आज तक नहीं देखा होगा। पूरी जानकारी इस वीडियो में देंगे। पिछले ढाई साल से हम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। क्या क्या attachments हमने परचेज कर रखे हैं, कितने रुपए में ये आपको मिल जाएगा, कितना प्रति घंटा तेल की खपत लेता है और क्या क्या काम आप इससे कर सकते हैं, ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो घंटी का निशान इसको जरूर दबा लीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का आपको पता चल सके। किसान साथियों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Honda के 9 HP के इंजन वाले power tiller के बारे में। GX 270 जो इसके अंदर इंजन मिलता है, जो कि 270 सीसी यानी 9 HP का फाइन ट्यून्ड इंजन है। Honda कंपनी का इंजन मिलता है, पेट्रोल ऑपरेटेड है, पेट्रोल से चलता है। उसके बाद में अगर मैं गियर बॉक्स की इसके बात करूं तो इसके अंदर स्प्रेमैन का BSC का गियर बॉक्स लगा हुआ है, जो कि तीन फ्रंट गियर में, मतलब आगे चलने की तीन स्पीड है और दो रिवर्स गियर के साथ में आता है। साथ में हमें डिफरेंशियल लॉक की सुविधा भी मिलती है। डिफरेंशियल लॉक क्या काम करता है कि जैसे अगर आप, जैसे ट्रैक्टर होता है, कोई भी लाइन अगर सीधी निकालनी हो तो डिफरेंशियल लॉक लगा दिया जाता है, जिसमें दोनों टायर साथ चलते हैं और लाइन बिल्कुल सीधी निकाल दी जाती है। इसमें भी सेम ऐसा है, अगर आपको कोई सीधी लाइन निकालनी है, डिफरेंशियल लॉक लगा दीजिए, टिलर बिल्कुल सीधा चलेगा। उसके बाद में अगर मैं बात करूं, इसके अंदर 36 इंच का, मतलब तीन फीट का जो है वो रोटावेटर आता है साथ में, जिसको एडजस्टेबल आप 18 इंच से लेके और 36 इंच तक आप उसके ब्लेड को खोल के एडजस्ट करके जितने आपके कूल की चौड़ाई हो उतनी दूरी में आप इसको चला सकते हैं। चौवन जो ब्लेड का है वो इसके अंदर जो सेट मिलता है पूरा 54 ब्लेड्स के साथ में, जो तीन फीट का अगर रोटावेटर आप चलाते हैं पूरा सेट मिलता है। तो दोस्तों, ये हमारा अमरूद का फार्म है। इसमें हाई डेंसिटी पे प्लांट्स है हमारे, तो प्लांट्स में से ना इधर से ट्रैक्टर जा सकता है ना इधर से ट्रैक्टर जा सकता है। तो इन दोनों केस में आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी घास का तुणका नहीं है। और मिट्टी भी अगर आप देखेंगे तो पूरी ये देखो कहाँ तक की हमने जो है वो नरम कर रखी है, लगभग छह इंच तक की मिट्टी नरम कर रखी है। और ये सारी निराई गुड़ाई जो है वो हम इसी power tiller से करते हैं। हमारा जो जो बागवानी बागवानी का जो चार एकड़ का एरिया है उसमें ट्रैक्टर घुस ही नहीं सकता और सारा काम जो है इसी टिलर से हो रहा है। और पिछले हमारे लगभग तीन साल का बाग हो गया है, लगातार तीन साल से हम इसी से टिलिंग का जो काम है वो कर रहे हैं और रिजल्ट्स जो है वो काफी बेहतर हैं। उसी के बाद हम सारी डिटेल्स आप लोगों के साथ साझा कर रहे हैं। टिलर्स जो है वो बेसिकली दो प्रकार के होते हैं, बैक रोटरी और सेंटर रोटरी। तो सेंटर रोटरी में क्या होता है कि जो टायर की जगह पे है वहीं पे ब्लेड चढ़ जाते हैं, टायर खुल जाते हैं, ब्लेड चढ़ जाते हैं। उनके अंदर वाइब्रेशंस वगैरह ज्यादा आती हैं और लगातार लंबे टाइम तक आप काम उनके अंदर नहीं कर सकते हैं। उस केस में क्या है, आप अगर ज्यादा लंबा काम करना है, स्मूथली काम करना है, तो आप बैक रोटरी में जाइए। तो बैक रोटरी, ये हमारा बैक रोटरी, बैक रोटरी में टायर अलग रहते हैं और पीटीओ के साथ में हमारा रोटावेटर अलग चलता है। तो इसमें क्या वाइब्रेशंस कम आते हैं, सेफ्टी भी ज्यादा है, कोई बच्चा भी इसको आसानी से ऑपरेट कर सकता है। अगर अब मैं बात करूं सेफ्टी फीचर्स की, तो इसमें प्रॉपर जो है आपके रोटावेटर के ब्लेड्स के जो ऊपर है वो प्रॉपर गार्ड दिया हुआ है। कैसे ही एक छोटा बच्चा भी चलाएगा तो लगने का कोई खतरा नहीं है। दूसरा, आपको इसके हैंडल के अंदर ही एक सेफ्टी लॉक दिया हुआ, अगर आपसे ये भाग के या छूट जाता है या भाई आपका कोई ध्यान भटक जाता है या कुछ हो जाता है, तो जैसे ही आपके हाथ इससे हटेंगे ये ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। तो सेफ्टी फीचर्स भी जो है वो कंपनी ने प्रॉपर दिए हैं। अब अगर मैं बात करूं तेल की खपत की, तो ये एक घंटे में लगभग एक से सवा लीटर तेल की खपत लेता है। और अगर एक एकड़ की मैं रोटावेटर मारने की बात करूं तो तीन से साढ़े तीन लीटर में ये एक एकड़ के अंदर प्रॉपरली रोटावेटर मार के तैयार कर देता है। इसके साथ में अगर मैं इसकी कीमत की बात करूं तो इसको हमने ढाई साल पहले परचेज किया था। इसकी जो कीमत है वो एक लाख पैंतालीस हजार रुपये अभी फिलहाल में मार्केट में चल रही। जब मैंने इसको परचेज किया था तब ये मेरे को एक पैंतीस के करीबन का पड़ा था। अगर मैं इसकी अटैचमेंट्स की बात करूं तो मेरे को इसके साथ में केवल जो है ये आपके रोटावेटर के जो सेट है और ये जो पावर टिलर है ये मिला था। ये एक रोटावेटर और पावर टिलर यही सेट मेरे को एक पैंतीस के करीबन का पड़ा था ढाई साल पहले। अब अगर मैं इसके अटैचमेंट्स की बात करूं, आप इसके साथ में वाटर पंप अटैच कर सकते हैं पीटीओ के साथ में, रीजर अटैच कर सकते हैं, कल्टीवेटर आप इससे अटैच कर सकते हैं, मेड बनाने वाली मशीन अटैच कर सकते हैं, मिट्टी चढ़ाने के जो रोटरी प्लाऊ हैं, ड्यूअल साइड का भी अगर गन्ने में मिट्टी चढ़ानी है वो चीजें भी यहाँ पे आप इसके साथ में अटैच कर सकते हैं। ट्रॉली अटैच करके आप इससे आपकी खाद डालने का काम है, मिट्टी ढोने का काम है, कुछ घर पे बोझा ले जाने का काम है, ये काम भी आप इससे आसानी से कर सकते हैं। और एक टन मतलब दस क्विंटल तक का जो मटेरियल है, अगर ट्रॉली आपकी अच्छी बिल्डअप हो रखी है तो ये आसानी से खींच लेता है और आसानी से ले जाता है। अगर अब मैं बात करूं कि हमने कौन-कौन से अटैचमेंट्स परचेज किए हुए हैं, तो हमने एक रीजर ले रखा है जो नालियां बनाने के काम आता है। दूसरा जो हमने रोटरी प्लाऊ ले रखा है जो मेड बनाने के या फिर हमें जो मिट्टी चढ़ाने का जो काम है वो करता है। एक हमने ट्रॉली जो है वो किसान सॉल्यूशन से बनवा रखी है, हमारे अकॉर्डिंग जीआई में कंप्लीट विद ब्रेक जो है वो ट्रॉली हमने बनवा रखी है। इसके अलावा एक मेड बनाने की जो मशीन है, ये पांच अटैचमेंट्स हमने परचेज कर रखी हैं, प्रॉपर इनको इस्तेमाल करके देखा है, बहुत अच्छे रिजल्ट्स हमें जो हैं वो इसके अंदर मिले हैं। तो लगभग जो है सारी चीजें जो हमने इस वीडियो में कवर कर दी है। दोस्तों ये थी जानकारी पावर टिलर के ऊपर। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो ये वीडियो और किसान साथियों तक जरूर शेयर करें ताकि सही जानकारी सही समय पर सही लोगों तक पहुंच पाए। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही, जल्द मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के ऊपर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।